नमस्कार, मैं dr Ravi Godse Lokmat के हिंदी ऑडियंस के लिए पेंसिल्वेनिया से। एक वीडियो काफ़ी हद तक व्हाट्सएप पे घूम रहा है और उसके ऊपर मैं टिप्पणी कर रहा हूँ। ज़्यादातर मुझे दूसरों के वीडियो पर टिप्पणी करना अच्छा नहीं लगता क्योंकि सब लोग अपने जगह पे सही होते हैं। ये वीडियो में कुछ कोई तो वाइस प्रेसिडेंट है फाइज़र या कोई बड़े कंपनी का, और वो कह रहा है कि महामारी तो ऑलमोस्ट ख़त्म हो चुकी है और ये वैक्सीनेशन देना या सोचना गलत बात है, ऐसा कुछ वीडियो घूम रहा है। तो पहले मैं ये कहूँगा कि जो लोग प्रवाह के खिलाफ तैरते हैं वो लोग मुझे बेहद पसंद है, लेकिन भाई ये आदमी तो पानी भी नहीं है और फिर भी तैरने की कोशिश कर रहा है, उसमें कुछ ज़्यादा पॉइंट नहीं है वो कह रहे हैं। दूसरी बात है कि जो वाइस प्रेसिडेंट होता है तो ऐसा अमेरिकन और यूरोप के अगर आपको कॉरपोरेट स्ट्रक्चर का पता हो तो अगर उनके पास 300 कर्मचारी है तो उनमें से 315 वाइस प्रेसिडेंट होते हैं। तो वाइस प्रेसिडेंट ये कोई बड़ी बात नहीं है। तो क्या कह रहे हैं ये, सचमुच क्या महामारी ख़त्म हो रही है? देखो, महामारी तो ख़त्म होने के नज़दीक आ रही है, लेकिन वैक्सीन का भी बहुत, टीके का बहुत प्रभाव रहेगा, क्योंकि ऐसा नहीं है कि हम लोग वैक्सीन को आ, फोर्स कर सकते हैं या वैक्सीन ऐसे लोगों में इस्तेमाल नहीं करते कि जिनको डिसीज़ होने का खतरा कम है, उनमें भी हम लोग वैक्सीन इस्तेमाल करते हैं। देखो, अगर स्मॉल पॉक्स के बारे में आपने पढ़ा तो 1798 में वो वेरियोलेशन आने के बाद स्मॉल पॉक्स दुनिया से मानो चला गया। हर साल 20 लाख लोगों की जानें बचती है ये वैक्सीनेशन की। तो वैक्सीनेशन अच्छा है या नहीं, ये तो कोई इसमें कोई पॉइंट ही नहीं है। वैक्सीनेशन तो डेफिनेटली अच्छा है, लेकिन अभी ये सोचना है कि क्या वैक्सीनेशन के कुछ साइड इफ़ेक्ट होंगे और क्या वैक्सीनेशन ज़रूरी है। वैक्सीनेशन, मैं कहता था कि हम लोग हर्ड इम्यूनिटी की तरफ बढ़ रहे हैं और हमने जितना सोचा था उससे हर्ड इम्यूनिटी ज़्यादा है। क्यों ज़्यादा है? क्योंकि पहले हम लोग सोच रहे थे कि एक बार आपको कोविड हो गया और आप बरामद हो गए तो आप सिर्फ 3 महीने के लिए सुरक्षित है। अभी हम लोग कह रहे हैं कि शायद ज़्यादा सुरक्षित है, तो हर्ड इम्यूनिटी ज़्यादा बनेगी, ज़्यादा टिकेगी, कुछ साल तक रहेगी। जो पहले के कोरोना वायरस है, कॉमन कोल्ड वायरस है, उनके वजह से आपको थोड़ा थोड़ी सुरक्षितता प्रदान हो सकती है। आपको अगर बीसीजी का टीका लगा हो, एमएमआर का टीका लगा हो और कोई बीमारी हुई हो तो उससे भी आपको आ, आ, सुरक्षितता पा सकते हैं। दूसरा, हम लोग सीरो सर्वेलेंस कर रहे थे सिर्फ एंटीबॉडीज़ देख के, लेकिन सेल्यूलर इम्यूनिटी तो कोई नाप नहीं रहे हैं। तो सेल्यूलर इम्यूनिटी भी नाप ली तो हम लोग जितना सोच रहे थे उससे भी कई गुना ज़्यादा लोग ऑलरेडी कोरोना से सुरक्षित है, तो हर्ड इम्यूनिटी की तरफ हम लोग बढ़ चुके हैं। अगर ये दूसरा वेव, दूसरी लहर नहीं आती थी जैसा अमेरिका में आई है, तो मैं कहता था कि शायद हर्ड इम्यूनिटी से भी, लेकिन पूरे हर्ड इम्यूनिटी से काम नहीं चलेगा, क्योंकि अगर 0.5% मॉर्टेलिटी भी है तो इसका मतलब 50 लाख लोग मर जाएंगे, तो वो तो संभावना ही नहीं है। तो वैक्सीन, वैक्सीन जरूर जो लोग अपने डॉक्टर के साथ बात करके खुद सोच लो। और अभी ये जो बड़ा डिस्कशन है कि क्या ये स्वैच्छिक रहेगी, वॉलंटरी रहेगी या अनिवार्य रहेगी, कंपलसरी रहेगी, तो इसके बारे में तो बात करना मेरे ख्याल से पागलपंती है। हम लोग एक कहीं पिकनिक पे गए थे और एक चाचा जी थे, वो 50 लड़के थे हमारे साथ, वो बोले 50 के 50 लड़कों को पतलून पहननी पड़ेगी। बोला चाचा जी हमारे पूरे ग्रुप में सिर्फ 2 पतलून है, इसमें से एक आप अभी पहने हुए हो, तो पहले पतलून का बंदोबस्त करो ना, बीच में लोगों की लुंगियां खींचने लगो। अगर पतलून ही नहीं है हाथ में तो क्यों ये बेकार की बकबक चालू है कि स्वैच्छिक रहेगा या अनिवार्य रहेगा। वैक्सीन हाथ में ही नहीं है और हम लोग लड़ रहे हैं कि फोर्स करेंगे या नहीं। क्या वैक्सीन को फोर्स कर सकते हैं? देखो फोर्स करना, अमेरिका की बात करते हैं, वेरी डिफिकल्ट, क्योंकि ये इंडिविजुअल फ्रीडम वाली कंट्री है, लेकिन ड्राइवर्स लाइसेंस तो कंपलसरी करते हैं, वैसे गवर्नमेंट कुछ कंपलसरी कर सकता है। और दूसरा क्या है कि एक केस हुई थी जेकबसन वी मैसाचुसेट्स, वैसा उन्होंने एक प्रेसिडेंट है कोर्ट का कि अगर महामारी इस हद तक है तो गवर्नमेंट कुछ उसको कंपलसरी भी कर सकता है। और किसी वैक्सीन को कंपलसरी करने के भी दूसरे तरीके होते हैं। मानो फ्लू वैक्सीन है तो बोलते हैं आपकी मर्जी की बात है, लेनी, लेनी है ले लो, नहीं लेनी है नहीं ले लो, लेकिन आप हमारे अस्पताल के अंदर आ नहीं सकते अगर आपने वैक्सीन नहीं ली है तो। तो मैं मेरे पेशेंट के पेशेंट को कैसे देखूंगा अगर मैं अस्पताल नहीं जा सकता? तो एक तरह से फोर्स ही कर दिया ना फ्लू वैक्सीन लेने को। और देखो किसी ने ग्रीन कार्ड के लिए अप्लाई किया यूएस को, तो यूएस सिटीजन को तो राइट है, लेकिन वो कहते हैं अगर आपको ग्रीन कार्ड को अप्लाई करना है तो ये ये वैक्सीन लेनी पड़ेगी, अगर आपको नहीं लेनी है आपकी मर्जी है, लेकिन फिर हमारे कंट्री में मत आइएगा। ऐसा गवर्नमेंट कुछ कर सकता है। तो मेरे ख्याल से वैक्सीन तो डोसेस को हाथ में आएंगे, वैक्सीन बहुत अच्छी रहेगी ये महामारी का जल्दी अंत करने के लिए, वैक्सीन की ज़रूरत होगी। अभी वैक्सीन के क्या 4-5 साल बाद दुष्परिणाम हो सकते हैं वो तो अभी नहीं कह सकते, तो जो लोग रिस्क लेना चाहते हैं वो ले लेंगे। और उसमें एक अच्छी बात ऐसी है कि वैक्सीन जो लेता है वो खुद रिस्क लेता है और उसका प्रोटेक्शन खुद होता है।
मैं अभी दुनिया में, मुझे गाड़ी चलाना बहुत अच्छा लगता है। मैं दुनिया में कई जगह पे गाड़ी चला चुका हूँ, एथेंस में चला हूँ, जापान में चलाया हूँ, अफ्रीका में चलाया हूँ, रोम, पेरिस कहाँ भी चलाता हूँ, लेकिन बम्बई या दिल्ली में मुझे हिम्मत नहीं होगी गाड़ी चलाने की। एक मेरे दोस्त ने बोला, भैया इंडिया में गाड़ी चलाना बहुत सिंपल है, आप कहीं से भी आओ, आप अपने गड्डी में बैठो, आप किसी दूसरे को मत ठोकना, आप सिर्फ आपका व्हीकल देखा, बाकी सब लोग अपना अपना व्हीकल है। इंडिया में ऐसा ही चलता है। तो जिसको वैक्सीन है उसने ले लिया, वो खुद प्रोटेक्शन हो गया, ज़्यादा लोगों ने ले लिया तो समाज का भी हो जाएगा। लेकिन मेरे ख्याल से फोर्स नहीं करेंगे, क्योंकि फोर्स करने वाले इतने वैक्सीन के डोसेस हाथ में ही नहीं रहेंगे। अभी सोच विचार में है हम इस एक उर्दू शायरी से एंड कर देते हैं। वो गालिब ऐसा कहता है कि बाकी सब मुझे इन चीज़ों की याद आती है, लेकिन मुझे क्या अगर मैं स्वर्ग में जाने के बाद आपकी याद आई तो क्या मैं वहाँ के गार्ड के साथ लड़ाई करूँगा? वो अंत में ऐसा कहता है कि जब मजनू को पागल करार कर दिया था तो उनमें से जो पत्थर फेंकने वाले लोग थे उनमें से एक मैं भी था। फिर मुझे दीदे तर याद आ गया, दिल मगर तशना फरियाद या आ, फरियाद आया, यूं तो जिंदगी बसर ही जाती, क्यों तेरा रह गुजर याद आया, कोई वीराने से वीरानी है, दश्त को देख के घर याद आया, क्या ही रिजवा से लड़ाई होगी, घर तेरा खुल्द में गर याद आया, मैंने मजनू पर लड़कपन में असद संग उठाया था कि सर याद आया। Dr Ravi Godse, Lokmat के हिंदी ऑडियंस के लिए।